आज की इस वीडियो में हम प्रिंटेड फैब्रिक्स और लेसिस का इस्तमाल करके बहुत ही संदर साइक पैच वक का नेक डिजाइन बनाएंगे तो इसे बनाने के लिए मैंने ये कुर्थी का फैब्रिक लिया है ये ट्राउजर का फैब्रिक है और ये दो छोटे छोटे प्रिंटेड फैब्रिक्स है जो मेरे पास पहले से ही बचे हुए थे इन्हें मैं गले के डिजाइन के लिए इस्तमाल करूँगी तो यहाँ पर मैंने ट्राउजर के फैबरिक में से 7 इंच लंबा और 7 इंच चौड़ा कपड़े का एक टुकड़ा कट किया है और मेरे पास ये लेफ्ट ओवर फैबरिक है जिसकी चौड़ाई है 7 इंच और लंबाई है 10 इंच आप इसकी चौगा कोई प्लेइन फैबरिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं अब हम इन दोनों कपड़ों को फ्यूस पेपर के उपर इस तरह से चिपका देंगे प्रेस की हल्प से हम दोनों के दोनों फैबरिक को फ्यूस पेपर के उपर चिपका देंगे गले की चोड़ाई मैंने यहां पर ली है 3.5 इंच और लंबाई मैंने ली है 8 इंच आप गले की लंबाई और चोड़ाई अपनी मैजरमेंट्स के हिसाब से बना सकते हैं अब हमें यहां पर एक गोल गला ड्रॉ करना है तो इसके लिए यहां से 1.2 इंच की दूरी पर एक तिर्ची लाइन ड्रॉ करेंगे और अब इस निशान को टच करते हुए हम गोल गला ड्रॉ करेंगे ताकि बिल्कुल परफेक्ट राउंड नेक हमारा यहां पर बन कर तयार हो अब इस गले के चारो तरफ हमें 1.2 चौड़ा बॉर्डर ड्रॉ करना है जिसके लिए 1.1 की दूरी पर हम इस तरह से निशान लगा लेंगे और अब हम इन निशानों को आपस में जोड लेंगे इस तरह से और एक इंच चोड़ा यहां पर border हमारा draw हो गया है अब हम इसे cut कर देंगे और इस तरह से गले की cutting करने के बाद हम इसे trouser वाले fabric के उपर चिपका लेंगे तो यहां पर मैंने गले को trouser वाले fabric के उपर चिपका लिया है अब हम कुर्थी का center mark करेंगे तो गले की cutting करते हुए जो fuse paper बीच में से बचा था उसे हम कुर्थी के front हिस्से पर बिल्कुल center में रखके इस तरह से यहां पर mark कर लेंगे और इसका center भी हम अच्छे से mark कर लेंगे इस तरह से अब हम गले के लिए patch बना कर तेयार करेंगे तो जो fabric हमने fuse paper के उपर चिपका के रखा था उसे हम बराबर 4 हिस्सों में काट लेंगे आप चाहें तो यहां पर plain fabric का इस्तेमाल भी कर सकते हैं तो इस तरह से इन पट्टियों को अच्छे से cut करने के बाद हमें इनके बीच में lace लगा के इनको attach करना है तो यहां पर मैंने दो तरह की laces ली है सबसे बीच वाले हिस्से में मैं थुड़ी अलग तरह की lace लगाऊंगी और दोनों तरफ मैं एक जैसी lace attach करूँगी तो इस तरह की double edging वाली laces बादार में बहुत easily मिल जाती है अलग लग patterns में आपको यह laces मिल जाएंगी उपर एक top stitch लगाएंगे ताकि lace बिल्कुल सफाई से attach हो जाए पट्टी के साथ और अब हम lace की दूसरी तरफ दूसरी पट्टी को attach करेंगे इस तरह से यह देखिए बहुती सफाई से हमें दोनों पट्टियों के बीच में lace को attach करना है ताकि बीच में एक जालिदार pattern हमारा नजर आए इसी तरह से बाकी की पट्टियों को भी हम laces के साथ attach करेंगे और यह देखिए यहाँ पर इस तरह का एक pattern हमारा बन कर तयार हो गया है और इसी तरह का pattern आप अपने plain fabric के उपर भी बना सकते हैं अब हम इसके नीचे एक और laces तरीके से attach करेंगे किनारी पर सिलाई लगाएंगे और अब इसको इस तरह से सीधा करेंगे और एक top stitch लगाएंगे और अब जो हमने ट्राउजर के print में से fabric cut किया था उसे इस तरीके से इसके नीचे attach करेंगे इस तरह से और यहाँ पर भी एक सिलाई लगा लेंगे अब नीचे वाले पैच को हम इस तरीके से कट करके सीधा करेंगे और इस पैच की लंबाई हमें सिर्फ 4 इंच तयार जाए तो 4 इंच नाप के एक्स्ट्रा कपड़ हमें कट कर लेना है अब हम इसके उपर ये लेस लगाएंगे जो की बिल्कुल ऑप्शनल है मेरे पास ये लेस पड़ी थी इसलिए वैने इसके उपर अटैच कर दी है तो इस तरीके से हम लेस को रखेंगे कि इसका कटवक वाला भाग जो है पैच के अंदर की तरफ हो और इसकी किनारी पर हम इस तरह से सिलाई लगा देंगे बिल्कुल सीधा अटैच करना है हमें इस लेस को बिल्कुल इसी तरह दूसरी तरफ भी हम लेस को अटैच करेंगे और इसके नीचे वाले हिस्से पर भी हम लेस को इसी तरह से अटैच कर देंगे अब हम साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे इस तरह से और पैज को बिल्कुल सीधा कर लेंगे काटके इस तरह से और अब मैंने एक और फैब्रिक यहां पर लिया है जिसकी दो इंच चौड़ी मैंने पट्टी कट की है अब इस फैब्रिक को हम इस तरीके से रखेंगे और जो सिलाई हमने लेस अटैच करते हुए साइड में लगाई थी बिल्कुल उसी सिलाई के उपर एक बार और सिलाई लगाएंगे जैसे मैंने यहां पर लंबी लंबी लाइन्स वारा फैब्रिक यूज किया है पाइपिन लगाने के लिए आप चाहें तो यहां पर सिंपल फैब्रिक भी इस्तमाल कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि आपको भी इसी तरह के प्रिंटेट फैब्रिक से इस्तमाल करके ही पैच बनाना है आप plain fabrics का इस्तमाल करके भी ये patch बना सकते हैं तो इस तरीके से मैंने तकरीबन आधा इंच चौड़ी piping इस patch के दोनों तरफ attach करी है और अब नीचे से हम यहां से piping का extra कपड़ा cut करेंगे और इसके नीचे वाले हिस्से पर भी हमें piping attach करनी है नीचे वाले हिस्से पर piping attach करते हुए हमें piping के कपड़े को थोड़ा सा पिछली तरफ मोड देना है इस तरह से और अब सिलाई लगानी है इस तरह से और यहां से भी हमें कपड़े को थोड़ा सा पिछली तरफ मोड देना है और अब हम इस कपड़े को इस तरह से सीधा करेंगे और पिछली तरफ पलट देंगे जिससे की इसके साइड्स में भी फिनिशिंग आ जाएगी इस तरह से बहुत ही सफाई से हमें यहां पर भी सिलाई लगा लेनी है और इस पैच को बना कर तयार कर लेना है तो यह देखिए इस तरीके से सिलाई लगा कर मैंने इस पैच को अच्छे से रेडी कर लिया है आप देख सकते हैं इस तरह से हमारा यह पैच बन कर तयार हो गया है और आप देख सकते हैं कि इस तरह से laces लगाने पर कितनी सुन्दर details एड़ हो गई हैं इस patch के अंदर यह देखिए अब हम इस patch को कुर्ती के front हिस्से पर इस तरीके से रखेंगे तो जो गले का निशान हमने लगाया था उसके हिसाब से हम इस patch को अच्छे से सेट कर लेंगे पहले और उसके बाद इसके center में एक कच्ची सिलाई लगाएंगे और यह सिलाई हम डिजाइन पूर होने के बाद निकाल देंगे पैच के center में यह कच्ची सिलाई लगाना बहुत जरूरी है इससे हमारा patch अपनी जगा से हिलेगा नहीं जब हम इसके side पर lace लगाएंगे तो अब इसके side पर मैंने यह वाली lace ली है लगाने के लिए इस तरह की laces भी बहुत easily बाजार में मिल जाती है यह देखिए इस तरीके से हमें इस lace के कौने बनाने है और lace को pipe in के नीचे दबाते हुए अच्छे से सिल देना है lace को attach करते हुए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कपड़े में बिल्कुल भी बल नहीं पढ़ने चाहिए और lace बिल्कुल सफाई से attach होनी चाहिए अगर आप beginner है तो आप पहले patch के उपर lace attach कर लीजे और उसके बाद ही आप इस patch को कुर्ती के उपर attach कीजिएगा अब इस patch के side पर भी मैंने यहाँ पर एक सिलाई लगा ली है तो patch मैंने यहाँ पर अच्छे से attach कर दिया है अब हम इसके उपर बनाने के लिए गला ready करेंगे तो गले का extra fabric हम इस तरह से पिछली तरफ मोडेंगे और कच्चा टांका लगाएंगे अब इस गले के उपर हम lace lace लगाएंगे तो क्योंकि यह गोल गला है तो इस lace को हम इस तरीके से खीच देंगे ताकि ये lace गोल गले पर easily लग जाए इस तरह से हमें lace को अच्छे से stretch करके ready करना है गोल गले पर लगाने के लिए इस तरह से stretch करने के बाद आप खुद देख सकते हैं कि lace कितना easily गोल गले पर attach हो रही है बिल्कुल भी बल नहीं पढ़ेंगे अब lace को गोल गले पर attach करते हुए तो इस तरह से हमें इसकी किनारी पर lace को अच्छे से attach करना है गले के नीचे दबाते हुए तो ये देखिए Lace को मैंने अच्छे से attach कर लिया है अब हम गले को बीच में से इस तरह fold करेंगे और इसके बीच में एक कट लगाएंगे तो इसका सेंटर मैंने मार्क कर लिया है अब हम कुर्ती की रॉंग साइट पर गले को इस तरीके से रखेंगे और जैसे हम कोई भी बेसिक गला बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से गला बनाएंगे बस इसको हमें पलट के सीधी तरफ लेकर आना है अब इस तरीके से गले को सीधी तरफ पलटने के बाद इसकी किनारी पर हम सिलाई लगा लेंगे इस तरह से इस तरह से सिलाई लगाने पर गले में बहुत ही फिनिशिंग आड़ हो जाती है और बनने के बाद गला बहुत अच्छा लगता है और अब हम इस गले के बाहर वाली तरफ भी सिलाई लगाएंगे इस तरह से और अब हम एक सिलाई इसकी लेस के उपर भी लगा लेंगे इस तरह से तो इस तरह से गला बनाने के बाद अब हम इसके उपर अच्छे से प्रेस कर लेंगे और इसका कच्चा टांका निकाल देंगे तो देखिए गला हमारा यहां पर बन कर तयार हो गया है तो गाईज आज के लिए बस इतना ही अगर आपको मेरे यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बैल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियो के रेगिलर अपडेट्स मिल सकें साथ ही आप मुझे फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी जरूर फॉलो कर लिजेगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है तो गाइस थैंक यू सो मुच फॉर वाचिंग बाई बाई